नमस्कार फोर पियम में आप सभी का स्वागत है तो लोगतंत्र के महापर्व का आगास पश्चिम उत्तरप्रदेश से हो चुका है पश्चिम की आठ सीटों पर शांतिपूर तरीके से पहला चलल संपन हुआ हाला कि कल एक बहुती दुखत घटना भी हुई मुरादाबाद स पहले चलल में मतदान हुआ था और बीजेपी ने कुमर सरवेश सिंग को प्रताशी बनाया था वो बीमार चल लेते हैं दिल्ली के एमस में उनको भरती कराए गया था लेकिन कल उन्होंने अंतिम सास ली तो पहले चलल के बाद अब तैयारी दूसरे चलल की है 26 अप्रेल को 8 सिटों पर मतदान होना है जिसके लिए कड़ी धूप में शिदत की गर्मी में सभी दल खुब पसीना बाहर है क्योंकि विपक्ष के लिए दूसरा चलल बहुत मात पोड़ है क्योंकि 2019 के चुनाओं में दूसरे चलल की सिटों पर सिर्फ एक सिटों चोड़कर बाकी सिटो पर बीजेपी का कबजा था तो बीजेपी का जोश हाई है दूसरे चलल में लेकिन विपक्ष के लिए कई चुनोतिया होंगी हाला कि पहले चलल में जिस तरह से विपक्ष ने दावा किया है कि बाजपाक का पहला शोही फलाप हो गया तो इससे विपक्ष का मनुबल और विपक्ष के दावे से BJP दूसरे चलव में पिछले मुकाबले थोड़ा टेंशन में जरूर नजर आ रही है। तो जो आठ सीटे हैं वो आपको बता देते हैं कि जहां दूसरे च्रलों में मतदान होना है वो कौन कौन सी सीटे हैं वो आपको मतदाते हैं अम्रोहा, मेरट, बाकपत, घाजियाबाद, गौतमबुदनगर, बुलंद शहर, अलिगर्गड और मतुरा इन सीटों पर दूसरे चुनाओं के लिए 26 अप्रेल को मतदान होगा जिसके लिए घमासान तेज हो गया है पिछले चुनाओं में इस चुनाओं में अमरोहा को छोड़कर बाकी सभी सीटे बीजेपी ने जीती थी तो इस बार इन आठ सीटों पर NDA और इंडिया के बीच जबर्दस टक्कल है क्यों जैंत चौधरी आरेली जो पिछली बार 2019 के चुनाओं में इंडिया गड़बंदर के साथ थे यानि कि सपा बसपा के साथ थे लेकिन इस बार वो NDA के साथ में हैं तो दोनों और से कई दिगज इस चुनाओं के लिए मैदान में हैं अब सिलसलेवार तरीके से आपको आठ स जोदी और विपक्ष जम कर पसीना बाहर हैं यहां बीजेपी और विपक्ष जम कर इस सीट पर पसीना बाहर हैं बीजेपी इसलिए इस सीट पर ज्यादा मेहनत कर रही है क्योंकि यह सीट पिछली बार सपा बसपा के खाते में गई थी बसपा के दानिश अली ने यहां से जी दर्शकी थी और अब दानिश अली कॉंग्रेस से यहां से चुनाव लड़ रहे हैं तो बीजेपी के लिए यह सीट निकाला जरूरी है वहीं विपक्ष भी तावरतोर रैली करके इस सीट को अपने पास ही रखना चाहता है तो बात करता है पहले अम रोहा की तो यहां बी दोनों मुस्लिम प्रताशी होने के वज़े से वोट कटनाता है वहीं रालोत के आने से यहां बीजेपी और मजबूत हुई है तो पिछली बार बसपा से दानिश अली थे इस बार भी बसपा से मुस्लिम प्रताशी ही मैदान में है तो जाहर सी बात है मुस्लिम वोट बैंक जहाँ पर बटेगा और सीधा फाइदा बीजेपी को यहां से होगा अब बात करते हैं मेरट की मेरट में बीजेपी ने आरूल गोविल पर दाव लगाया है जो फेमस धारवाइक रामयर में प्रबूर राम की भूमिका में दिख चुके हैं उन पर बीजेपी ने इस बार दाव लगाया है और लोगों में आज भी उनकी परती वैसे ही भावना देखने को मिलती है लेकिन जब से वो प्रताशी बने है बीजेपी के तब से वो कई बार ट्रोल भी हो चुके हैं वहीं बस्पा ने देवरत त्यागी और सपा ने सुनिता वर्मा को टिकट दिया है मेरट सीट पर पहले भी बीजेपी का ही कबजा था अब बात करते हैं घाजयबाद की घाजयबाद लोगस्वा सीट से बीजेपी ने दो बार सांसद रहे वेके सिंग का टिकट काट कर अतुल गर्ग पर दाव लगाया है और कॉंग्रेस ने यहां से डॉली शर्मा को टिकट दिया है वहीं बस्पा से नंद किशोर पुंडीर मैदान में है वहीं गौतमबोद नगर सीट से बीजेपी ने लगातार दो बार सांसद रहे डॉली शर्मा को फिर से टिकट दिया है वहीं बस्पा कियोर से राजेंद्र सोलंकी मैदान में है वहीं समाज़ादी पार्टी ने इस सीट से महेंद्र नागर को टिकट दिया है तीनों प्रताशी अलग-अलग जातियों से हैं ऐसे में इस सीट पर लड़ाई दिल्चस्प है वहीं बुलंद शेर सीट अनुसूचित जाती के लिए अरक्षित है इस सीट पर भी पिछली दो बार से लगातार बीजेपी का कबजा रहा है बीजेपी ने यहां से भोला सिंग को फिर से मैदान मोता रहा है तो वहीं सपा कॉंग्रेस गड़बंदन से शिवराम वालमिकी और बस्पा ने नगीना से सांसत रहे ग्रीश चंदर पर दाम लगाया है 2009 को छोड़कर 1991 से यहां लगातार बीजेपी की जीत होती रही बात अलिगर्ण लोकस्वा सीट की करते है इस सीट पर बीजेपी का कबजा है बीजेपी ने यहां वर्तवान सांसत सतीज गौतम को ही टिकट दिया है बस पारे यहां मुस्लिम परताशी गुफरान नूर का टिकट काट कर बीजेपी से ही आये हितेंदर कुमार को टिकट दिया है समाज़ादी पार्टी से जाट ब्रादरी के विजेंदर सिंग मैदान में है या इस सीट पर भी मुस्लिम वोटर निड़लाएक बोमी का निबाते हैं लेकिन तीनों दलों में किसी ने भी मुस्लिम परताशी अलेगर सी नहीं उता रहा है मैं बात करते हैं मतुरा लोकसवा सीट की इस सीट से लगातार दो बार फिल्म अभी नेतरी हेवा मालीनी सांसत रही है और इस बार भी वो बीजेपी के और से चुनावी मैदान में है कांग्रेस ने यहां से मुकेश धनगर को टिकट दिया है और बोजन समाच पार्टी ने यहां जाट ब्रदरी से आने वाले सुरेश सिंग को प्रताशी बनाया है सीम योगी ने मतुरा सीट से ही अपने चुनावी प्रचार का अगास करते हुए यह कह दिया था कि अब काशी और वायोद्या के बाद अब मतुरा की बारी है तो यह वो आठ सीटे हैं जहां घमसान तेज है अब देखना यह दिल्चस्प होगा कि इस बार इन सीटों पर कौन कितना कमाल कर पाता है जिस तरह के से हमने पहले ही आपको बताया कि 2019 में इन आठ सीटों पर अमरोहा चोड़कर बाकी समी सीटों पर बीजेपी का कबजा था और इस बार बीजेपी के साथ आरल्डी है तो बीजेपी का मनोबल और ज़्यदा बढ़ा है उसका जोश हाई है और अब देखना यह होगा कि आखरकार जिस तरीके से पिछली बार अमरोहा सीट बीजेपी के हाथ से चली गए थी क्या इस बार अमरोहा सीट बीजेपी जीत पाएगी क्योंकि जिस तरीके से अमरोहा से इस बार दो दो प्रताशी मुस्लिम है एक तो बसपा ने मुस्लिम प्रताशी उतारा है और वही सपा कॉंग्रेस गडबंधन ने दानिश अली जो की मुस्लिम प्रताशी है उनको अमरोहा से चुनावी मैदान में उता रहा है तो दो-दो मुस्लिम प्रताश्य होने की वज़े से अमरोहा में मुस्लिम वोड बैंक बटनाता है और इसका सीधा फाइदा इस चुनाव में बीजे पी को होते हुए दिखाई दे रहा है लेकिन जो जानकार है वो ये कहते है कि मुस्लिम वोड बैंक अमरोहा में बटने वाला नहीं है जादतर जो मुस्लिम वोड बैंक है वो सपाक कॉंग्रेस को ही जाएगा बस पाक को बहुत कम जाने वाला है तो लड़ाई महाँ पर दिल्चस्प है अब देखना यह होगा कि आखरकार इस बार अमरोहा में जीत किसकी होती है एंडिया गडबंदन की या फिर एंडिया की और बाकी साथ सीटों पर भी काटे का मुकाबला इस बार देखने को मिलेगा दूसरे चरल में जा तो आज के लिए इतना ही आप देखते रहे फॉर पियम झाल झाल झाल